गुजरात के गवणर, श्रियाचार्य देवरत जी, यहां के लोग प्रिय मुख्यमंत्री, सिपोपेंद्रभाई पटेल, गुजरात सरकार के मंत्रिगण, शिक्षा जगत के सभी दिगच, गुजरात के होनहार विद्यार के मित्र, अन्य सभी महानुभाव, देवियों और सज्जनों, आज गुजरात, अम्रित काल की, अम्रित पीडी के निर्माण की तरफ, बहुत बड़ा कदम उठा रही है, विख्षीद भारत के लिए, विख्षीद गुजरात के निर्माण की तरफ, ये एक मिल का पत्थर सिद्ध होने वाला है, इसके सुभारम पर, मैं सभी गुजरात वासियों को, सभी अध्यापकों को, सभी उवा साथियों को, इतना ही नहीं, आने वाली पीडियों को भी, बहुत बहुत बधाई देता हूँ, शुपकामनाई देता हूँ, साथियों, हाल ही में, देश ने, मोबाइल और इंटरनेट की, फिफ्ट जनरेशन, यानि, फाइव जी के युग में प्रवेश किया है, हमने इंटरनेट की, फिफ्ट जी से लेकर, फोर जी तक की सेवाओं का उप्योग किया है, अब देश में, फाइव जी, बड़ा बदलाव लाने वाला है, हर जनरेशन के साथ, सिर्फ पीड़ी नहीं बड़ी है, बलकि हर जनरेशन ने, टेकनोलोजी को, जीवन को, करीब से करुब हर पहलू के साथ जोड़ा है, साथियों, इस प्रकार हमने, देश में, स्कूलों की भी अलग-अलग जनरेशन को देखा है, आज, 5G, स्मार्ट सुविधाएं, स्मार्ट क्लास्रूम, स्मार्ट टीचिंग से आगे भढ़कर, हमारी सिक्षा विवस्ता को, नेक्स्ट लेवल पर ले जाएगा, अब virtual reality, internet of things, इसकी ताकत को भी, हमारे छोटे-छोटे बाल साथी, हमारे विद्यार्थी स्कूलों में, बड़ी आसानी से अनुभव कर पाएंगे, मुझे खुशी है, कि इसके लिए गुजरात के, इस मीशन स्कूल अप एक्सेलन्स के तौर पर, पूरे देश में, बहुत बड़ा और महत्वपून, और सबसे पहला कदम उठा दिया है, मैं पुपेंदर भाई को, उनकी सरकार को, उनकी पूरी टीम को भी, साधुवा देता हूँ, सुबकामनाई देता हूँ, साथ यब बीते दो दस्वकों में, गुजरात में सिक्षा के एक शेत्न में जो परिवर्तन आया है, वो अभुदपूर्व है, बीच साल पहले, हालत ये थी, कि गुजरात में, सो में से बीस बच्चे, स्कूल ही नहीं जाते थे, यहने पांचवा हिस्सा, सिक्षा से भार रह जाता था, और जो बच्चे स्कूल जाते थे, उनमें से बहुत सारे बच्चे, आठवी तक, पहुंचते पहुंचते ही स्कूल छोड़ देते थे, और इसमें भी दुरभागे था, स्कूल की स्तीती तो और खराब थी, गाउं के गाउं ऐसे थे, जहां बैटियों को स्कूल नहीं भेजा जाता था, आदिवासी छेत्रों में, जो थोड़े बहुत पढ़ाई के केंद्र थे, वहां साइंस पढ़ाने की सुविधाय तक नहीं थी, और मुझे खुशी है, मैं जीतु भाई को, और उनकी टीम की कलपकता को, विशेश्रुप से बढ़ाई देता हूँ, शायद आप महां से देख रहे हैं थे, क्या हो रहा है, मंच पर समझ नहीं आया होगा, लेकि मेरा मन करता हैं मैं बता दू, हमना जे बाळों को मने मल्या, ये बाळों को हता, जे रे 2003 मां, पहलो शाला प्रवेश्वोच्व करे हो हतो, अने हुँ आदिवासी गामों मां गयो हतो, 40-45 डिगरी गर्मी हती, तेर, चょल पंदर, जुन्ना य़ी दिवस हता, अने जे गाम मां बाळों कोनू, उच्छा मां ओचू सिक्षन büyा, दिकरीों नू ऊच्छा मां ओचू सिक्षन ये गाम मा कई उता हो, अने पहली बार ये गाम मां में कई उतना, तमारी दिक्षा मांगवायो छो अन्य मने तमें बिक्षा मां वचन आपों कि महरे तमारी दिक्रीने पणावी छो अन्य ये पहला कारकम मां जे बालकोने हुँ आंगडी पकड़ीने निशाले ले गे यो तो ये बालकोना आजे मजे दर्शन करवानो अवसर मले आपड़े उन्स सवती पहला एमना माता पिताने बंदन करूँ छो कारण एमने मारी वातने स्विकारी उन्तो शाड़ाय ले गे यो पने एमने एन्ना महतमयने समझू अन्य एमने बालकोने जिटलू भणी शक्या एटला भणाया अने आजे पोताना पगपुरू भाधे ने आपनी पासे जोवा मलया मने ये बालकोने मली ने खासकरेनना माता पिताने बंदन करूँ अन्य गुजरात सरकार जितुपैने अभिनेंदार आपू जो कि मने आ बालकोने मलवानो अउसर मले आजे जेमने एकडियो भणावा माते आंगडि पकडिने लई जवानों मने सव भाग्या मड़ी होतो साथियो इन दो दसकों में गुजरात के लोगों ने अपने राज में सिक्षा व्यवस्ता का काया कल्प करके दिखा दिया है इन दो दसकों में गुजरात में सवा लाग से अधीक नए क्लासरूम बने दो लाग से जादा सिक्षक भरती किये गए मुझे आज भी वो दिन याद है जब शागा प्रवेसोत्सव और कण्या केणवनी वो महोसव उसका आरंब हुआ था प्रयास है था कि बेटा बेटी जब पहली बार स्कूल जाएं तो उसे उत्सव की तरह मनाया जाए परिवार में उत्सव हो महले में उत्सव हो पुरे गाउं में उत्सव हो क्योंकि देश की नई पीडी को हम सिक्षित और संस्कारित करने का आरंब कर रहे हैं मुख्यमंत्री रहते हुए मैंने गाउं गाउं जाकर खुद सभी लोगों से अपनी बेटियों को स्कूल भेज़दे का आगरह किया था और प्रणाम यह हुआ है कि आज गुजरात में करीब-करीब हर बेटा-बेटी स्कूल पहुँचने लगा है स्कूल के बाद अब कॉलेज जाने लगा है चाथियो इसके साथ ही हमने सिक्षा की गुनवत्ता पर भी सबसे ज़्यादा बल दिया आउटकम पर बल दिया इसलिए हमने प्रवेशोचव के साथ साथ गुनवत्त सब की शुरुवात की थी क्वालिटी एजुकेशन मुझे अच्छी तरह याद है कि गुनवत्तों में हर एक विद्यार्थी का उसकी खमताओं का उसकी रूची का उसकी अरूची का साथ-साथ सिक्षकों का भी आकलन होता था इस बहुत बड़े अभ्यान में स्कूली विवस्ता के साथ-साथ हमारे ब्रोकेट्स हमारे अधिकारी इवन पुलिस के अधिकारी फॉरेस के अधिकारी वे भी तिन दिल के लिए गाउं गाउं स्कूलों में जाते थे हिस्सा बन जाते थे अभ्यान का और मुझे बहुत खुशी है कि कुछ दिन पहले जब मैं गांदे नगर आया था तो उस गुणोच्षव का एक बहुत ही एडवांस टेक्नोलोजी बेज बर्जन विद्या समिक्षा केंद्र के रुप मे मुझे देखने को मिला विद्या समिक्षा केंद्रों की आधुनिकता देखकर कोई भी हरान हो जाएगा और हमारी भारत सरकार ने हमारे शिक्षा मंत्री ने देश भर के शिक्षा मंत्रियों को और शिक्षा विभाग के अधिकारियों को यह गांजनेकर बोलाया था और सब सब के सब ये विद्या समिक्षा केंद्र को गंटों तक उसका अध्यान करने में लगे थे और बाद में भी राज्यों से डेलिकेशन आते हैं और विद्या समिक्षा केंद्र का अध्यान करके उस मोडेल को अपने राज्य में ले जाने की कोशिच कर रहे हैं गुजरात इसके के लिए भी अभिनन्दन का अधिकारी है कि राज की पूरी स्कूली शिक्षा के पल-पल की जानकारी लेने के लिए एक केंद्रिय व्यवस्ता बनाई गई है एक अभिनव प्रयोग किया गया है गुजरात के हजारों स्कूलों लाखों सिख्षकों और करिब सवा करोर स्टू उसका big data analysis, machine learning, artificial intelligence, video wall और ऐसी तक्नीक से विश्ट्रसन किया जाता है। उसके आधार पर बच्चों को बहतर प्रदेशन के लिए आवश्यक सुझाव दिये जाते हैं। साथियों, गुजरात में सिक्षा के खेत्र में हमेशा ही कुछ नया, कुछ युनीक और बड़े प्रयोग करना ये गुजरात के DNA में है, स्वभाव में है। गुजरात में पहली बार, Teachers Training Institute, Institute of Teachers Education के स्थापना हमने की थी, Children University, दुनिया में एक मात्र युनिवर्सिटी चिल्टी और उस खेल महाकुम का अनुभव देखिये, उसके कारण सरकारी मशिनरी को जो काम करने की आदत बन गई, गुजरात के युवा धनकी खेल के परती जो रूची बनी, ये जो इको सिस्टिम तैयार हुआ, उसका परणाम है, कि जब आज बहुत सालों के बाद, राष्ट्रिय खेल महोत्सव गुजरात में हुआ, अभी पिछले सप्ता, मैंने इतनी तारिप सुनी है, क्योंकि मैं ख अधाया मुझे मुझे न दो, आप गुजरात के मुख्यमंत्रियों और गुजरात सरकार को दीजिये, ये सारा उनका पुर्शार्थ है, उनका परिश्रम है, जिनके कारण इतना बड़ा देश का खेल उत्सव हुआ, और सारे खेलाणिये कह रहेते, कि साब हम अंतराष्ट के खेलों में जाते हैं, और जो हम होस्पिटालिटी और व्यवत्ता देखते हैं, गुजरात ने उसी मन लगार की योजनाये बनाई, हमारा स्वागत सम्मान किया, मैं सचमुच में इस कारकम को सभल बना करके, खेल जगर को गुजरात ने जिस प्रकार से प्रोशाइत किया है, इस कारकम को होस्ट करके, जो एक नए स्टांडर प्रस्थाबित किये है, इसके लिए गुजरात ने देश की बहुत बड़ी सेवा किये, मैं गुजरात के सभी अधिकारियों को, गुजरात सरकार को, गुजरात के खेल जगत के सभी लोगों को रदे से अभिननन करता साथ यों एक दसक पहले ही गुजरात के 15,000 स्कूलों में टीवी पहुँच चुका था 20,000 से जादा स्कूलों में computer-aided learning labs ऐसी अनेकों व्यवस्ताएं बहुत साले पहले ही गुजरात के स्कूलों का अब इनने अंग बन गई थी आज गुजरात में एक करोड से अधिक students और चार लाग से अधिक teachers के online attendance होती है नए प्रयोगों के इसी सिलसेले को जारी रखते हुए आज गुजरात के 20,000 स्कूल सिख्षा के 5G दोर में प्रवेश करने जा रहे हैं Mission Schools of Excellence के तहट इन स्कूलों में 50,000 नए classroom एक लाग से अधिक smart classroom इसको आधुनिक रूप में विक्षित किया जाएगा इन स्कूलों में आधुनिक, डिजिटल और फिजिकल इंफ्रासेक्टर तो होगा ही ये बच्चों के जीवन उनकी सिख्षा में व्यापक बढ़लाव का भी अप्यान है यहां बच्चा को सामर्त को बढ़ाने के लिए हर पहलू हर पक्ष पर काम किया जाएगा यानि विद्यार्ति की ताकत क्या है, सुधार की गुंजाइश क्या है, इस पर फोकस किया जाएगा साथियों, 5G टेकनलोजी इस व्यवस्ता और उसका लाब बहुत आसान होने वाला है और सरल सब्दों में किसी को समझा रहा है, सामान्य मानवी को यह लगता है कि पहले 2G था, 4G था, 5G हुआ, ऐसा नहीं है अगर 4G को मैं साइकल कहूँ, बाइसिकल कहूँ, तो 5G हवाई जहाज है इतना फरक है, टेकनलोजी को अगर मुझे, गाउं की भासा मैं सम्झाना है तो मैं ऐसा कहूँगा 4G मतलब साइकल, 5G मतलब, आपके पास हवाई जहाज है, वो ताकत है इसमें अब गुजरात को बढ़ाई इसलिए है, को उसने इस 5G की ताकत को समझते हुए, इस आधूनिक सिक्षार, इसका बहुत बड़ा मिशन, एक्सलेंसी के लिए किया है, ये गुजरात के भाग्य को बदलने वाली चीज़, और इसे हर बच्चे को उसकी जरुवत के हिसाब से सिंखिने का मौका मिल पाएगा, इससे विशन सुन से दूर सुदूर के गाउं के स्कुलों की पढ़ाई में, बहुत मदद मिलेगी, जहां दूर बेस्टीचर की जरुवत हैं, आराम से इससे उपलब तो हो जाएगा, बेस्ट काकलास लेने वाला वेक्ती, हजारों किलोमे सब्सक्राइब दूर होगा, ऐसा ही लगेगा, जैसे मेरे सामने बैठ करके मुझे पढ़ा रहा है, हर विशय के बेस्ट कंटेंड, हर किसी के पास बहुत पाएगे, अब जैसे अलग-अलग स्कील्स को सिखाने वाले स्रेश टीचर, अब एक जगत से ही अलग-अलग गाउ शेहरों में बैठे बच्चों को एक ही समाई में वर्चुली रियल टाइम में पढ़ा सकेंगे, शिखा सकेंगे, इसे अलग-अलग स्कूलों में जो गैप अभी देखने को मिलता है, वो भी कापी अब तक दूर होगा, आंगनवाडियों और मालबाटिका से लेकर केरियर और कंपिटिटिव अग्जाम की तैयारियों तक यह आधोनिक स्कूल भी द्यार क्योंके हर जरुवत को पूरा करेंगे, कला, शिल्प, व्यवसाय से लेकर, कोडिंग और रोबोटिक्स तक हर प्रकार की सिक्षा छोटी उमर से ही यहाँ उपलब दरहेगी, यानि नई यह शिक्षा निति के माद्यम से, पूरे देश में इसी प्रकार के बडलाव को आज केंदर सरकार प्रोटसाइथ कर रही है, इसलिए केंदर सरकार ने पूरे देश में साड़े चौदा अजार से अधिक PM, PM स्री स्कूल, PM स्री स्कूल बनाने का भी फैसला किया, यह पाइल उसमें अगर कुछ कम्या है, कुछ जोडने की जरूत है, बदलती हुई टेक्नलोजी को उसके साथ जोडने की जरूत है, उसमें बडलाव करके, परफेक्ट मोडल बना करके, देश की सबसे ज़्यादा स्कूलों में ले जाने का बविश्म प्रयास किया जाएगा, यह केंद्र सरकार इस योजना पर 27,000 करोर रुपे खर्च करने जा रही है, नई राष्टिय शिक्षानिती में जिस प्रकार क्रिटिकल धिंकिंग पर फोकस किया गया है, बच्चों को अपनी ही भाष्णा में बहतर शिक्षा का वीजन हो, उसको इस स्कूल जमीन पर उतारेग यह एक प्रकार से बाकी स्कूलों के लिए पत्र प्रदर्शक के रुपे काम करेंगे, साथियों आजहादी के अमरित महोसों में, देश ने गुलामी की मानसिक्टा से मुक्ति का संकल्प लिया है, नई राष्ट्य सिक्षानिती गुलामी की मानसिक्ता से देश को बहार नि इनोवेशन को निखार्दे का प्रयास है अब देखिये देख में क्या स्थिती बना कर रख दी गई थी अंग्रेजी भाषा के ज्ञान को इन्टेलिजन्स का पैमाना मान दिया गया था जबकि भाषा तो स्रिप संवात का कॉमिनिकेशन का एक माध्यम पर है लेकिन इतने दसकों तक भाषा एक ऐसी रुकावड मन गई थी जिसने देश के गावों में गरीब परिवारों में प्रतिभा जो थी जो प्रतिभा का था उसका लाब देश को नहीं मिल पाया नजाने कितने ही प्रतिभासाली बच्चे देशवासी सिर्फ इस लिए डॉक्टर इंजिनर नहीं बन पाए क्योंकि उनको जो भाषा समझ आती थी उसमें उनको पढ़ाई का आउसर नहीं मिला अब यह स्थिती बदली जा रही है अब विद्यार्थियों को मिलना शुरू हो गया गरीम मा पन छोक्रान अंगरीजी साला मा नव बनावी शकी हो है तो पन दिकरा दिकरीने डॉक्टर बनावनू सपनू जोई शके जहें अने नी मानी भाषा मा ये बालक डॉक्टर पन बनी शके ये दिशा मा आपने काम करि दिकरीबना गर्मा पन डॉक्टर तयार था है गुजराती सहीद अनेक भारतिय भाषाओं में पाठकरम बनाने के लिए प्रयास चल रहे हैं इविक्सित भारत के लिए सबके प्रयास का समय है देश में ऐसा कोई नहीं होना चाहिए जो किसी भी कारण से छुट जाए यदि नई नेस्टनल एजुकेशन पॉलिसी की स्पिरीट है और इसी स्पिरीट को आगे बढ़ाना है सात्यों सिक्षा पुरातन काल से ही भारत के विकास की धूरी रही है हम स्वभाव से ही नौलेज के ज्ञान के समर्तक रहे है और इसलिए हमारे पुर्वजों ने ज्ञान वि स्थापित की हाला कि फिर एक दौर आया जब आकरांताओं ने भारत की संप्रदा को तबाह करने का अभियान चड़ा लेकिन सिक्षा को उस विशह में भारत ने अपने मजबूत इरादों को न छोड़ा मजबूत आगर को कभी नहीं छोड़ा जुल्म सहे लेकिन सिक्षा क का रास्ता नहीं छोड़ा यही कारण है आज विज्ञान विज्ञान के दुनिया में इनोवेशन में हमारी अलग पहचान है आज आदी के अमरित काल में अपनी प्राचीन प्रतिष्ठा को वाप्रत लाने का आउसर है भारत के पाथ दुनिया की स्रेश्ट नॉलेज इकना अधिकास इन्वेंशन भारत में होगे और मैं जब कहता हूँ उसका कारण मेरा मेरे देश के नौजवानों पर मेरे देश के नौजवानों की टैलेंट पर मेरा भरोसा है इसलिए यह कहने का मैं साहस कर रहा हूँ इसमें भी गुजरात के पास बहुत बड़ा उसर है अभी तक गुजरात की पहतान क्या थी? हम व्यापारी, कारोबारी एक जगा से माल लेते थे, दूसरी जगा पर बेचते थे और बीच में दलाली से जो मिलता था उसे रोजी रोटी कमाते थे उसमें से बाहर निकलके गुजरात दीरे दीरे मैनिफेक्टरिंग के ख्षेत्र में अपना नाम कमाने लगा और अब 21 स्वधी में गुजरात देश के नॉलेज हप के रुपे, इन्वेशन हप के रुपे विक्सित हो रहा है मुझे विश्वात है कि गुजरात सरकार का मिशन स्कूर्स अप एक्सिलेंस इसी स्पिरिट को बुलंद करेगा साथियों मुझे इस अत्यनत महत्वपन कारकम में आजाने का मोका मिला अभी एक गंटे पहले मैं देश की रक्षा सक्ति के वाले कारकम से जुड़ा था गंटे भर के बाद देश की गुजरात की ज्यान सक्ति के इस कारकम में जुड़ने का आउसर मिला है और यहां से अभी जा रहा हूँ जुनागट फिर राजकोड वहां सम्रुद्धि के खेत्र को छूने का मुझे प्रयाद करने का आउसर मिलेगा साथियों एक बार फिर गुजरात के विद्या जगत को गुजरात की भावी पीड़ी को उनके माता पिता को आज इस महत्वपुन अउसर पर यह महत्वपुन अउसर है साथियों इसके लिए अनेक अनेक शुप कामनाय देता हूँ भुपेंद्र भाईवर उनकी टीम को रदैस से बहुत बदाई देता हूँ धन्यवाद